Homies welcome back chapter 1086 spoiler शुरू करने से पहले ओडा ने दो बड़े न्यूज़ दिए हैं। ONE piece के ये अपडेट सुन लो पहले। तो तुम्हें शायद पता हो I don't know Oda ने एक मैसेज दिया है हम मांगा रीडर्स के लिए, और वो मैसेज है ये। मैसेज में ओडा ने साफ लिखा है, through even if you read from here on it's totally okay, after all from here on we are getting to the One Piece. मतलब चैप्टर 1086 तक क्या कुछ नहीं हुआ है, सब कुछ हो चुका है। रेवरी हो चुका है, कोबरा मर चुका है, वेल ऑफ डी के राज खुलने लगे हैं, गोरोसे के डेविल फ्रूट एबिलिटी के शेडो दिख चुके हैं, और भाई अपने साबो के नाम पे भी डी जोड़ चुका है, वो साबो से सा डी वो हो गया है। और होली नाइट्स या God's knight strongest warrior fleet है, वो भी इंट्रोड्यूस हो चुकी है। और Five Elders में से एक गोरोसे सैटर्न एग हेड की तरफ भी जा रहा है, और Shanks versus Kid, Blackbeard versus Law, Garp versus Kuzan और रिवोल्यूशनरी आर्मी का leader, the first man in command, most heinous criminal in history Monkey D Dragon ने भी कह दिया है कि रिवोल्यूशनरी आर्मी की रियल फाइट होली नाइट के इंटरफेयर के बाद शुरू होगी। अभी इतना ही नहीं है, अभी और सुनिए, जो रियल चीज है ईम समा मेन विलन, उसके डेविल फ्रूट, उसके पावर, उसके ब्लैक एरो, शैडो एरो, कुछ भी यूनिक पावर है जो वो इंट्रोड्यूस हो चुके हैं। तो ओडा का मैसेज ये है मांगा रीडर्स के लिए कि ONE piece के लिए स्टेज सेट हो चुका है, ONE piece अब एंड गेम में एंटर हो गया है। और ओडा ने कहा है मैं हर सीक्रेट, हर एक सिंगल कैरेक्टर का सीक्रेट जो भी मैंने इतने सालों तक हाइड करके रखा था, सब कुछ ड्रॉ होगा। It will be fun, please fasten your seat belts, I look forward to it. पर भैया मैं इस चीज से एग्री नहीं करता, क्योंकि ओडा का नेचर है वो जितनी मिस्ट्री रिवील करता है उतनी अलग न्यू मिस्ट्री बना देता है। तो भाइयों और उनकी बहनों, कुर्सी की पेटी बांध लो, ONE piece अपना वॉयेज एंड गेम में ले जा रहा है। तो ये तो था एक मैसेज ओडा का, बट दूसरा मैसेज ये है ONE piece chapter 1086 के बाद ओडा ने 4 वीक्स यानी 1 मंथ का ले लिया है ब्रेक, अनाउंस कर दिया है। अब ये ब्रेक I hope Oda ने मांगा के आगे के चैप्टर प्रिपेयर करने के लिए लिए हो, कोई हेल्थ रिलेटेड इशू ना हो ओडा को। तो होमीज कमेंट में ओडा के लिए हैशटैग विश जरूर करना। अगर ऐसे कुछ हो गया तो हमें ONE piece जैसा मास्टरपीस देखने कब मिलेगा पता नहीं, बट थैंकफुली शुइशा एंड ओडा ने क्लेरिफाई किया है कि ये कोई हेल्थ रिलेटेड इशू नहीं है, ये 4 वीक का ब्रेक चैप्टर प्रिपेयर करने के लिए लिया गया है।
धक धक हो रहा है।
Anyways one piece chapter 1086 mainly five elder और उनके पावर के ऊपर बेस्ड होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं Spoilers को। तो इस चैप्टर में जो Five Elders हैं गोरोसे, उनके नेम और last name, family name reveal होने वाले हैं। और जो मेन चीज है ईमू, ईमू का फैमिली नेम वो भी रिवील होने वाला है। अब जितने भी गोरोसे हैं उन सभी को टाइटल ऑफ वॉरियर गॉड का टाइटल दिया है और सभी गोरोसे का नाम सोलर सिस्टम के प्लेनेट पर बेस्ड है। और ये वाला गोरोसे सैटर्न पहले ही रिवील हो चुका था, इसका नेम प्लेनेट सैटर्न को रिप्रेजेंट कर रहा है और इसे warrior god of scientific defence का टाइटल दिया गया है। एंड ये ब्लॉन्ड हेयर वाला गोरोसे को वॉरियर गॉड ऑफ एग्रीकल्चर का टाइटल दिया है और इसका नाम है सेंट शेपर्ड जुपिटर और इसका नाम प्लेनेट जुपिटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब नेक्स्ट गोरोसे, ये वाला जो गांधी जैसा दिखता है, ये गांधी डूड, इसे वॉरियर ऑफ फाइनेंस का टाइटल दिया है और इस गोरोसे का नाम सेंट ईथन बैरन वी नासु जोरो है और इसके नेम में वी नासु प्लेनेट वीनस को रिप्रेजेंट कर रहा है। और ये मूछ वाला जो गोरोसे है इसे warrior god of legal affair का टाइटल दिया है।
इंसाफ का देवता बताओ। और इसका नाम सेंट टॉपमैन वेलकरी है और इसके नाम में टॉपमैन वेलकरी का जो वेल है वो प्लेनेट मर्क्यूरी को रिप्रेजेंट कर रहा है। और ये लास्ट गोरोसे, इसका नाम है सेंट मार्कस मार्स और इसका मार्स प्लेनेट मार्स को रिप्रेजेंट कर रहा है और इसे वॉरियर गॉड ऑफ एनवायरनमेंट का टाइटल दिया है। एंड फाइनली जो लास्ट सेंट है, इनका लीडर, इनका बाप ईम समा या ईमू, इसका फैमिली नेम उस फैमिली नेम में से है जो कोबरा बताने वाला था, बट ईमू ने उसे रोक दिया था जो फर्स्ट ट्वेंटी किंग थे और उन्हीं फैमिली में से एक फैमिली का नेम ईमू समा का लास्ट नेम है और ईम समा का पूरा नाम नेरोना ईमू है। अब नेरोना फैमिली एक रॉयल फैमिली है, इसलिए चैप्टर 1085 में ईमू एज अ थर्ड पर्सन बात कर रहा था। अब जो ईमू नाम है वो नथिंगनेस यानी वॉइड, खाली को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो मे भी हो सकता है शायद ईमू फाइनल विलन ना हो, पर जो भी हो ये फाइव एल्डर को जो वॉरियर गॉड का टाइटल दिया है वो बहुत यूनिक है, जिसमें से सभी गोरोसे सोलर सिस्टम के प्लेनेट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं एंड सन गॉड है लूफी, तो मे बी मून गॉड हो सकती है ईमू। और जो इनकी हिस्ट्री है डी नेम के साथ वो अभी भी मिस्ट्री है। हाँ, मुझे डी से याद आया, जो ओडा ने नेफ्रेटारी डी फैमिली एलाबास्टा की, उनका डी चैप्टर 1085 में रिवील हुआ था, ऐसा तुम्हें लगता है बट ऐसा नहीं है। ओडा ने नेफ्रेटारी का डी बहुत पहले ही फोरशैडो कर दिया था, जब रेवरी स्टार्ट भी नहीं हुई थी तब कर दिया था। हमें अभी पता चला ही कि वीवी नेफ्रेटारी डी वीवी है, बट इसका हिंट ओडा ने चैप्टर 823 में पहले ही दे दिया था। ये देखो इस पैनल में तुम्हें डी दिख रहा है, ये फोरशैडो था कि वीवी नेफ्रेटारी डी वीवी है और ओडा ने फैन का फिर से काट दिया। अब नेक्स्ट स्पॉइलर है जो सेलेस्टियल ड्रैगन था मोजोस गार्ड, जिसने सिराहोशी को बचाने के लिए साई और लियो की हेल्प की थी, उसे सेंटेंस्ड टू डेथ दे दिया गया है। और ये एक लौता ऐसा सेलेस्टियल ड्रैगन था जिसे फैंस हेट नहीं करते थे और अच्छे लोग बहुत जल्दी ऊपर बुला लिए जाते हैं, पर जो भी हो था तो ये सेलेस्टियल ड्रैगन ही। पर मेन पॉइंट ये है, मोजोस गार्ड को जिसने सेंटेंस ऑफ डेथ दिया है यानी मारा है, वो एक होली नाइट है। और हम वहीं पर होली नाइट के लीडर को भी देखते हैं और जो होली नाइट का लीडर है वो फिगारलैंड फैमिली से है। फिगारलैंड फैमिली समझ रहे हो। इस पैनल में जो होली नाइट थे, जो शैंक्स जैसा दिख रहा था, जिसकी शेडो शैंक्स जैसी थी, वो इनका लीडर हो सकता है क्योंकि शैंक्स भी फिगारलैंड फैमिली से बिलोंग करता है। अब ये शैंक्स का ट्विन भाई है Banks, I don't know, but ये कंफर्म है ये बंदा शैंक्स नहीं हो सकता। बहुत लोगों को ये लगता है जब होली नाइट की ये शेडो दिखाई थी उसमें से अमेजिंगली ये वाला holy knight warrior exactly Akagami Shanks की तरह लग रहा था, बिल्कुल सेम। और शेडो में ये सोर्ड बिल्कुल आइडेंटिकल लग रही थी शैंक्स की ग्रिफन सोर्ड से, और जिस पोस्चर में वो खड़ा है वो बिल्कुल शैंक्स की तरह है। अगर कोई कंपेयर भी करेगा शैंक्स की डार्क शेडो से इस मिस्टीरियस न्यू कैरेक्टर की शेडो को, तो वो भी डिफरेंस नहीं बता पाएगा। पर मैं तुम लोगों से भी ये कंफर्म करना चाहता हूँ कि क्या तुम्हें अभी भी लगता है कि ये बंदा शैंक्स हो सकता है? अगर तुम्हें लगता है कि हाँ ये शैंक्स हो सकता है तो इस थ्योरी को सुनने के बाद कमेंट में जरूर बताना। तो तुमने देखा होगा चैप्टर 907 के इस पैनल में शैंक्स गोरोसे से मीटिंग कर रहा है, पर हमें अभी भी कुछ आइडिया नहीं है कि शैंक्स कैसे गोरोसे से इतनी इजीली बात कैसे कर पा रहा है। हाउएवर मुझे लगता है ये जो पर्सन है जो गोरोसे से इजीली बात कर पा रहा है वो शैंक्स है ही नहीं, क्योंकि इसका एक रीजन है। तो हमने अभी तक शैंक्स को 15 या 16 चैप्टर में देखा है, लेकिन ओडा ने अभी तक स्पेशली हर पैनल में शैंक्स का वो मार्क ड्रॉ किया है, लेकिन चैप्टर 907 में ओडा ने शैंक्स का ये मार्क ड्रॉ नहीं किया है। वाई?
अब तुम्हें लग रहा होगा कि शैंक्स का ये मार्क कैमरा एंगल के कारण नहीं दिख रहा है, इसका आंसर भी है। चैप्टर 434 में हम सेम एंगल में देखते हैं जब व्हाइट बियर और शैंक्स बात कर रहे होते हैं, पर यहाँ पर भी हमें मार्क शो किया है सेम एंगल में, पर चैप्टर 907 में नहीं किया है। तो मे भी हो सकता है ये शैंक्स का कोई भाई हो, क्योंकि शैंक्स का फैमिली नेम फिगारलैंड है। क्योंकि काफी लोगों को लगता है शैंक्स एक सेलेस्टियल ड्रैगन है, क्योंकि वो रॉजर के क्रू को गॉड वैली में मिला था। और एक एसबीएस में फैन ने ओडा से सेम चीज पूछी थी, क्या शैंक्स दो लोग हैं, दो इंसान है? इसका आंसर सेंसर्ड कर दिया था ओडा ने। पर तुम लोगों को इस थ्योरी के बारे में क्या लगता है कमेंट में जरूर बताना। नेक्स्ट स्पॉइलर है लुलुसिया किंगडम के बारे में। तो तुम्हें पता है रेवरी में साबो ने ईमू को देख लिया था, पर साबो वहां से भाग गया था। बट साबो को वर्ल्ड गवर्नमेंट ट्रैक कर रही थी और वर्ल्ड गवर्नमेंट को जब इंटेल मिली कि साबो लुलुसिया किंगडम में है, तो वर्ल्ड गवर्नमेंट ने पूरा आइलैंड ही मैप से खत्म कर दिया था। और जिस वेपन से आइलैंड डिस्ट्रॉय हुआ था वो वेगापंक ने क्रिएट किया था। और वीडियो तुमने यहाँ तक देख ही लिया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाना मत भूलना। यहाँ पे होते हैं हमारे स्पॉइलर खत्म। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।